कृषक साथियों, जय श्री राम। मैं आपका कृषक मित्र सुमेर सिंह सिसोदिया, डिजिटल दरबार। साथियों, आज 19 सितंबर है और कल 18 सितंबर को पश्चिमी मध्य प्रदेश में खंड वर्षा हुई है। हालाँकि इसकी जानकारी मैंने आपको 16 सितंबर को एक पोस्ट के माध्यम से दे दी थी, जिसमें मैंने बोला था कि 18, 19, 20 और 21 इन तीन दिनों में मध्य प्रदेश के पश्चिमी जिलों में रुक रुक कर वर्षा का दौर चलने वाला है। वर्षा 18 और 19 आज हालाँकि दोपहर बाद कुछ कुछ चांस फिर बन रहे हैं, जिसमें कल के मुकाबले आज बहुत कम बारिश है। पश्चिमी हवा चलेगी, बादलों का आना जाना चलता रहेगा। इसके बाद में मैंने ये भी बोला था आप लोगों को कि बारिश के बाद में मौसम साफ हो जाएगा, किंतु प्रकृति को कुछ और मंजूर है, ऐसा नहीं होने वाला है। बंगाल की खाड़ी में 20 सितंबर 2024 को फिर एक नया सिस्टम बनने वाला है, जो आकर की तेईस सितंबर से लगा कर की अट्ठाईस सितंबर 2024 तक मध्य प्रदेश के जो पश्चिमी भूभाग है, महाराष्ट्र से सटे दक्षिणी जिले या छत्तीसगढ़ से सटे पूर्वी जिलों, इन तीनों चारों जगहों पर कहीं ना कहीं हल्की तो कहीं कम ज़्यादा बारिश करता रहेगा। अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर ये भी बता दूँ कि कुछ जगहों पर नदी नाले भी उफान पर आ सकते हैं 22 सितंबर से लगाकर 28 सितंबर 2024 के बीच में। जी हाँ साथियों, बंगाल की खाड़ी में जो सिस्टम बना है ये मॉइस्चर को प्राप्त करके कहीं ना कहीं अपने आप में एक ताकतवर होने वाला है। ये सिस्टम रुक रुक कर, हालाँकि इसका प्रदर्शन वही खंड स्वरूप रहेगा, कहीं कम तो कहीं ज़्यादा। इंदौर, धार, देवास, नीमच, मंदसौर, रतलाम, शाजापुर, बैतूल, हरदा या तमाम भोपाल, पश्चिमी, मध्य और पूर्वी या दक्षिणी सभी जिलों में अलग अलग तारीख में अलग अलग तरह से प्रदर्शन करेगा। हालाँकि ये जो गतिविधियां हैं ये पाँच दिन चलने वाली है, पाँच या छः दिन अट्ठाईस सितंबर तक चलेगी। तो अपना जो कृषि कार्य है उसी अनुरूप करें। आज 19 सितंबर है, आज से लगाकर 22 सितंबर आपके पास में जो तीन चार दिन बचे हैं, इन चार तीन चार दिनों में आप पाँच परसेंट रिस्क लेकर अपना कृषि कार्य अर्थात सोयाबीन की फसलें जो नई अगाती वेराइटियाँ हैं आ गई है, उन वेराइटियों को आप काट कर निकालें। सुबह कटाई का काम चालू करें, दोपहर बाद में निकालें। कुछ मित्रों का प्रश्न है कि आ, कुछ मौसमी एजेंसियां मानसून विदाई का बोल रही है, तो क्या ऐसा होने वाला है? ऐसा बिल्कुल होने वाला वर्तमान की स्थिति देखकर तो नहीं लग रहा है। ऐसा होगा, होगा भी नहीं, क्योंकि एक के बाद एक बंगाल की खाड़ी में सिस्टम बन रहे हैं। हालाँकि ये जानकारी मैंने आपको 12 जून को मानसून फोरकास्ट के एक वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि जून जुलाई की अपेक्षा अगस्त सितंबर में ज़्यादा बारिश होगी। जी हाँ साथियों, उसी अनुरूप बंगाल की खाड़ी में बैक टू बैक सिस्टम बन रहे हैं। जून जुलाई में कम बारिश हुई, अगस्त सितंबर में आपने देखा होगा कैसी बारिश हुई है।